बच्चों फिर गैसेस एक्सपेंशन की हम बात कर रहे थे। गैसेस एक्सपेंशन आपको मैंने बताया कि अगर आप Temperature रेज करोगे, यानी कहीं पे Temperature इंक्रीज करोगे ड्यू टू हीट इफेक्ट, आपको पता है Temperature जब रेज होगा तो वहां पे गैसेस एक्सपेंड करने लग जाती हैं ड्यू टू वीआरएमएस, यानी रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। सभी मॉलिक्यूल्स की root mean square velocity increase कर जाती है, दैट्स वाई वहां से मॉलिक्यूल्स मूव करने लग जाता है। आपको पता है जहां से मॉलिक्यूल्स मूव करेंगे वहां पे गैसेस प्रेशर लो हो जाएगा। इस बात को मैं यहाँ पे एक्सपेरिमेंटली आपके सामने शो करने वाला हूं। मेरे पास आप देख पा रहे हैं कि ये एक, अ, पॉट है, इसमें मैंने भर रखा है पानी और पानी में मिक्स किया है कलर, ब्लू कलर मैंने मिक्स किया प्रॉपर विजिबिलिटी के लिए। कैंडल है, कैंडल में आग जल रही है। मेरे पास एक बॉटल है, वैसे मैं ये बॉटल, अ, इसमें बटर मिल्क था, मैंने उसे पी लिया है तो खाली है। तो अब मुझे बताओ इसमें गैस तो होंगी, ऑब्वियस इसमें गैस होंगी। और यार मैं अगर इस बॉटल को लेके जाता हूं इसके ऊपर, आप देख पा रहे हैं, मैं इसको जब उसके ऊपर लेके जाऊंगा तो मुझे पता है कि इसके अंदर जो गैसेस हैं उनका Temperature इंक्रीज करने की वजह से वो गैसेस इससे निकल जाएंगी बाहर, एक्सपेंड कर जाएंगी और इसके अंदर गैसेस प्रेशर लो हो जाएगा। उसके इफेक्ट को आप अभी देख पाएंगे, देख पा रहे हैं। देखिए लिक्विड ऑटोमेटिकली ऊपर की तरफ लिफ्ट कर रहा है, ऑटोमेटिकली ऊपर की तरफ लिफ्ट कर रहा है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन क्या हुआ बेटा? आसपास एटमॉस्फेरिक प्रेशर, इस बॉटल के अंदर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, सॉरी प्रेशर लो, और आपको पता है लिक्विड कहां से कहां लिफ्ट मूव करता है, higher pressure to lower pressure, that's why liquid ऊपर की तरफ मूव करने लग गया। इससे ये बात प्रूव होती है कि Temperature रेज करने पे गैसेस एक्सपेंड करती हैं, वहां पे प्रेशर हो जाता है लो। तो यार आपको ये प्रॉपर क्लियर हो गया होगा experiment से। Thank you, thank you so much.